हेलो दोस्तों, आप सभी का Pratibha Rasoi Hindi में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे chawal ke papad। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि मेरे papad आपको चावल के कैसे लगे। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ लिया मैंने चावल, चावल को मैंने रात को भिगो दिया था और यहाँ पे मैंने इस कप से नाप के डेढ़ कप चावल लिए हैं। तो अब इनको हमने दो से तीन बार धो लिया है भिगोने के बाद में। अब हम इसको पीसेंगे मिक्सी के जार में। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, तो इसमें चावल डाल लेंगे। और चावल हमें धोना बहुत ही ज़रूरी है, दो से तीन बार अच्छे से धोएं आप भी। तो यहाँ पे देखिए हमने चावल को, को पीस लिया इस तरीके से बारीक, और थोड़े बहुत रहेंगे इसमें मोटे, तो हम एक छलनी ले लेंगे और छलनी में छान लेंगे। तो यहाँ पे मैंने छलनी ली है, तो ये इस तरीके से हम छान लेंगे। और बाकी के हमने थोड़े से चावल पीसे अभी, और बाकी के भी हम इसी तरीके से पीसेंगे। यहाँ पे चम्मच से ऐसे करके हिला लेंगे इसको, छलनी को। तो सभी चावल को मैंने अच्छे से छान लिया। ये देखिए इस तरीके का बारीक हमने पीस लिया है इसको। और अब डालेंगे इसमें पानी। तो पानी डालेंगे हम जिस कप से हमने चावल लिए थे, और चावल लिए थे हमने इस वाले कप से डेढ़ कप चावल लिए थे, तो इसको हम इसी कप से पानी को नाप के डालेंगे। तो यहाँ लिया है मैंने चार कप पानी, और हमें डालने हैं दो गुना पानी ज़्यादा ही डालना है, क्योंकि टोटल हम डालेंगे इसमें आठ कप पानी। तो चार मैंने अभी डाल दिए और चार मैं डालूंगी गैस पे चढ़ाने के बाद में। तो यहाँ पे हमारे चार कप पानी हो गया है और अच्छे से मिला लेंगे एक बार और। तो चार कप पानी डालने के बाद में हम गैस पे चढ़ा देंगे इसको, और चार कप पानी और डालेंगे हम। और अच्छे से मिलाना है हमें, बिल्कुल भी इसको छोड़ना नहीं है, क्योंकि चावल हैं जो हमारे नीचे नीचे बैठ जाते हैं और छोड़ देंगे तो इसको नीचे से जल जाएगा। तो देखिए हमारे आठ कप पानी हो गया है और भगोनी है जो हमारी पूरी भर चुकी है और अभी चलाते चलाते गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए ये गाढ़ा हो चुका है, ये देखिए अभी काफ़ी फूलेगा ये चावल का आटा है जो। और हमें इसको गाढ़ा नहीं रखना है, इसी तरीके से बनाना है।
यहाँ पे देखिए दो गुना हो गया है और अब बताते हैं आपको दूसरी ट्रिप, ताकि कि नीचे से हमारा बिल्कुल भी ना जले। तो गैस पर रखेंगे एक तवा। तो देखिए मैंने यहाँ पर गैस पर एक तवा रख दिया है और इसके ऊपर रखेंगे भगोना, जो हमने चावल बनाए थे जिसी में। तो मैंने यहाँ पे देखिए तवे के ऊपर रख दिया भगोना और इससे क्या होगा, बिल्कुल भी चावल है जो हमारे जलेंगे नहीं, नीचे से चीटेंगे नहीं, यानी भगोनी में। और ये बहुत ही अच्छी ट्रिप है और आपका जो घोल है आट चावल का और अच्छे से पक जाएगा। इस तरीके से पकाएंगे तो आपके पापड़ है जो फटेंगे नहीं बिल्कुल भी और दरार भी नहीं आएगी। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा दिया है और लो को कराया मैंने बिल्कुल मीडियम। तो देखिए एक बार और ये खदक आ रही है और तो अच्छे से मिला लेंगे एक बार और। देखिए इस तरीके से हो गया है, ये काफ़ी फूल गया है, दो गुना ज़्यादा हो गया। तो अब डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा।
हाँ सही है।
मैं यहाँ पर जीरा कम ही डालती हूँ और आप ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा डाल सकते हो। और यहाँ पर डाला मैंने एक चुटकी मीठा सोडा और यहाँ पर डाला है नमक। और नमक आप कम ही रखें क्योंकि सेकने के बाद में पापड़ में नमक ज़्यादा लगता है। तो अच्छे से एक बार मिला लेंगे इसको। तो यहाँ पे हमने अच्छे से मिला लिया है, ये देखिए। और इससे ज़्यादा ना तो हमें गाढ़ा रखना है और ना तो ज़्यादा पतला रखना है। तो हम वापस से ढक्कन लगा देंगे और गैस को कर देंगे यहाँ पर बंद। तो इसको एक मिनट के लिए ढके ही रखा दे रखने देंगे, तवे के ऊपर ही रखना है हमें, उतारना नहीं है अभी, ताकि ये थोड़ा बहुत कच्चा हो तो पक जाए। तो यहाँ पे देखिए मैं भगोने को ले आई हूँ और धूप में मैं पापड़ बनाना शुरू कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक बॉक्स लिया है, इसको वो बीच में से मैंने काट लिया है पापड़ की डिजाइन करने के लिए। तो मैंने बीच में होल कर लिया था, एक चाकू के सहायता से कर सकते हो आप, कटर की सहायता से इसमें डिब्बे के बॉक्स में होल कर सकते हो, जो चौकोटा वाला डिब्बा आता है जो। ये देखिए इस तरीके से फैलाना है हमें। ये देखिए बहुत ही आसान तरीका है और इससे बहुत ही अच्छी डिज़ाइन भी बन जाती है। मुझे तो बहुत ही पसंद आई ये डिज़ाइन। तो देखिए ढक्कन को ये उठा देंगे तो हम हमारी डिज़ाइन है जो अपने आप बनती चली आएगी। ये देखिए अब इसी तरीके से हम दूसरा पापड़ भी बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही आसान तरीका है ये बनाने का। घोल डालें और आप उसको फैला दें, आप चमचे से भी फैला सकते हो।
कोई डिजाइन की चीज़ें बाहर से नहीं लानी है, आप घर में ही बना सकते हैं इस तरीके से। और इसको सुखाना हमें दो से तीन दिन तक लगातार, जब भी आपके पापड़ बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो देखिए मैंने काफ़ी सारे बना रखे हैं, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं यहाँ पे। तो ये सूखने के बाद भी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके से मेरे पापड़ हैं जो सूखे हैं। तो यहाँ पे हम तीसरा भी इसी तरीके से बना लेंगे हम।
chawal ke papad हैं जो हमारे सूख के तैयार हैं और ये तीन दिन के अंदर ही सूख चुके हैं और मैंने दो से तीन पापड़ तले भी हैं और तलने के बाद ये काफ़ी बड़े हो गए। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ वो भी तले हुए भी पापड़। तो यहाँ पे देखिए ये मेरा कच्चा पापड़ है और ये मेरा तला हुआ पापड़ है। तो ये तल के कितना बड़ा हो गया है ये देखिए, और ये वाला कितना छोटा है तलने से पहले। तो देखिए एकदम करारा करारा और कुरकुरा पापड़ बनके तैयार है। तो अपने घर पे बनाइए और पापड़ के आनंद उठाइए।